प्रोटीन लिया क्या? खुद से पूछिए ये सवाल। भारत में लोगों का प्रोटीन की अहमियत से अनजान होना और इसकी कमी झेलना बड़ी समस्या है। शाकाहारी लोगों को प्रोटीन का विकल्प आजमाना ही पड़ेगा। देश में हाल में प्रोटीन को लेकर एक सर्वे किया गया। 16 शहरों में 2142 माओं से पूछे गए प्रोटीन को लेकर सवाल। जो नतीजा आया उनसे पता चला कि भारत में प्रोटीन की कमी से जुड़ी समस्या क्यों है। लगभग पिचानवे प्रतिशत माएँ सोचती हैं कि प्रोटीन एक माइक्रो न्यूट्रिएंट है, यानी ऐसा पोषण तत्व जिसकी बहुत कम मात्रा चाहिए, जबकि हकीकत इसके उलट है। वहीं सिर्फ तीन प्रतिशत माएँ जानती हैं कि रोजाना के भोजन में कितनी मात्रा में प्रोटीन का होना जरूरी है। Indian Council of Medical Research ICMR के मुताबिक एक स्वस्थ व्यक्ति जितने किलोग्राम का होता है उसे उतने ग्राम प्रोटीन की जरूरत होती है। इसका मतलब हुआ कि प्रति किलो वजन के अनुसार एक ग्राम प्रोटीन, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा। The Indian Market Research Bureau के एक हालिया सर्वे में पाया गया कि भारतीयों में प्रोटीन की कमी लगभग 80 प्रतिशत है। तो क्या हम अब भी प्रोटीन का महत्व नहीं समझ पा रहे? और ये मामला सिर्फ आर्थिक हालात से नहीं जुड़ा। निम्न वर्ग के साथ उच्च वर्ग के लोगों में भी प्रोटीन की कमी मिल रही है और ये तब है जब भारतीय रसोई में प्रोटीन प्रचुर मात्रा में मौजूद है। भारत के संस्कार से आज भी शाकाहार और मांसाहार जुड़ा है। एक सामान्य सी सोच है कि हर दिन भरपेट दाल, चावल, सब्जी और रोटी खा लेने से शरीर स्वस्थ रहेगा। इसी सोच का असर पड़ रहा है खान पान पर। देश में मांसाहारियों की तुलना में शाकाहारियों की संख्या बहुत अधिक है। फिर ऐसा भी नहीं है कि मांसाहारियों की रसोई में एनिमल प्रोटीन नियमित रूप से रहे। इसके अलावा बहुत से लोग घर में मीट नहीं पकाना चाहते। वे मांसाहारी जरूर हैं, लेकिन खाते हैं केवल होटल रेस्तरां में जाकर। दूसरी ओर शाकाहारी परिवारों की बात करें तो वहां अंडा तक वर्जित है। ऐसे कई परिवारों को नहीं पता कि प्रोटीन के दूसरे विकल्प क्या हो सकते हैं, वनस्पति प्रोटीन कैसे एनिमल प्रोटीन की जगह ले सकता है। यूं आप देख सकते हैं कि प्रोटीन की राह में कितने रोड़े हैं और इस वजह से दो बड़ी समस्याएं पैदा हो गई हैं, कुपोषण और मोटापा।
प्रोटीन की जरूरत होती है टिश्यू के निर्माण और मरम्मत के लिए। ये ऊर्जा का स्रोत भी है। इसके बारे में जानने के साथ ये भी जानना चाहिए कि ये मिलता कैसे है। शाकाहारी भोजन में पनीर, टोफू, मसूर और अन्य दालें, राजमा, तरह-तरह के बादाम और चना वगैरह में प्रोटीन पाया जाता है। लेकिन शाकाहारी और मांसाहारी भोजन में प्रोटीन के अंतर को पाटने के लिए एकमात्र विकल्प है सोयाबीन। नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर राज भंडारी के अनुसार सोयाबीन मांसाहारी प्रोटीन का इकलौता विकल्प हो सकता है। 80 के दशक की शुरुआत से ही भारत में हर्बल प्रोटीन पर जोर दिया जाने लगा। तभी से बाजार में सोयाबीन मिलने लगा। वो भी एक तरह की क्रांति थी। ये टेक्सचराइज्ड वेज प्रोटीन है, एक खरीफ फसल। जून जुलाई में इसका बीज बोया जाता है। सितंबर अक्टूबर में काटी जाती है इसकी फसल। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान और आंध्र प्रदेश सोयाबीन के सबसे अधिक उत्पादन करने वाले राज्य हैं। एशिया के विभिन्न देशों, थाईलैंड, दक्षिण कोरिया, फिलीपींस, जापान में सबसे अधिक निर्यात होता है इसका। प्रोटीन की कमी को पूरा करने के लिए सोयाबीन ने भारतीय व्यापार को एक नई रोशनी दिखाई है। युवा उद्योगपति सोयाबीन को लेकर स्टार्टअप में निवेश कर रहे हैं। फूड प्रोसेसिंग उद्योगों में सोयाबीन पर परीक्षण किया जा रहा है। बेंगलुरु में वेगोल्यूशन स्टार्टअप सोयाबीन का फर्मेंटेशन कर टेम्पी बनाता है। विभिन्न restaurant, quick service, online food chain वैकल्पिक प्रोटीन की मार्केटिंग में रुचि दिखा रहे हैं। हालांकि रूढ़िवादी भारतीय परिवारों की खाने की आदतों को बदलना भी एक बड़ी चुनौती है। विभिन्न उद्योगों, शिक्षाविदों और संगठनों के संयुक्त प्रयास से नीलसन के एक अध्ययन में पाया गया कि भारत में परिष्कृत कार्बोहाइड्रेट और तले हुए खाद्य पदार्थ का चलन ज्यादा है। इसके चलते डायबिटीज और मोटापे की बीमारी बढ़ रही है। इस आदत को बदलना होगा। भारत जैसी विशाल आबादी वाले देश में प्रोटीन के विकल्प के रूप में सोया उत्पादों के महत्व को समझाने के लिए सभी को गांव-गांव और शहर-शहर जाना होगा। प्रोटीन की कमी से जूझ रहे पूरे देश के लिए जागरूक होने का ये सही समय है।